Hello guys, welcome back to my channel. Guys, आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Udyog Adhaar में जो Geo tagging होता है वो कैसे कर सकते हैं। और इससे पहले हम Udyog Adhaar का जब भी रजिस्ट्रेशन करते थे तो उससे पहले जो Geo tagging का ऑप्शन था वो नहीं आता था, और ये जो ऑप्शन है अभी लेटेस्ट ही आया है। और इससे पहले जितने भी रजिस्ट्रेशन किए गए हैं वो बिना Geo tagging के किए गए हैं और latitude और longitude के बिना किए गए हैं। तो आगे आप जब भी Udyog Adhaar का रजिस्ट्रेशन करोगे तो आप Geo tagging कैसे करेंगे और latitude और longitude को कैसे फिल करोगे, तो इसकी पूरी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगी। और इससे पहले मैंने Udyog Adhaar को लेके दो वीडियोस डाल रखी है, जिसमें कि आप अपने Udyog Adhaar को कैसे एडिट कर सकते हैं उसका वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। और दूसरा कि आप अपने Udyog Adhaar को Udyam Aadhaar में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, इसका वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। और इसका जो लिंक है वीडियो का वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी, तो आप वहां पे जाके भी ये वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए गाइज, हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने क्रोम ब्राउज़र पर जाओगे और वहाँ आपने क्रोम ब्राउज़र में एक सेटिंग करनी है। यहाँ आप देखेंगे कि आपके राइट साइड में थ्री डॉट्स हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक करोगे। क्लिक करते ही आप देखोगे कि आपके सामने सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप इस पर क्लिक करोगे। सेटिंग पर क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस पेज शो हो जाएगा और यहाँ पर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो आप यहाँ पर सर्च करेंगे लोकेशन। तो यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया है लोकेशन। तो जैसे ही आप लोकेशन लिखोगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है साइट सेटिंग का, तो इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपको लोकेशन का एक और ऑप्शन मिल जाएगा, तो उस पर आप क्लिक करोगे। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके सामने दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। एक ऑप्शन है sites can ask for your location and second option है don't allow sites to see your location. अगर आपके ब्राउजर में सेकंड वाले पर क्लिक है तो आपको इसको फर्स्ट वाले पर क्लिक करना है। फर्स्ट वाले पर क्लिक करते ही जो आपकी लोकेशन है वो अलाउ हो जाती है और आपकी जो लोकेशन है वो भी ईजिली ट्रैक हो जाती है। तो यहाँ पर जो आपने अपनी लोकेशन है वो सेट कर ली है। तो अब इसके बाद आप Udyam Registration की ऑफिशियल वेबसाइट पर आओगे। इसके बाद आप क्लिक करेंगे for new entrepreneurs who are registered yet as MSME पे। क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस पेज शो हो जाएगा और यहाँ पर आप अपना आधार नंबर डालोगे और जो आधार कार्ड में आपका नेम है वो यहाँ पर आप मेंशन करोगे। आधार नंबर और आधार नेम डालने के बाद आप यहाँ पर वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी कर देंगे। तो गाइज आप यहाँ पर Udyam Aadhaar पर लॉगिन हो चुके हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, एक additional option get latitude and longitude. तो Geo tagging करने के लिए आप गेट latitude and longitude के ऑप्शन पर क्लिक करोगे।
तो गाइज़ क्लिक करते ही आपके सामने ये भारत का मैप शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये जो रेड कलर का बॉर्डर आ रहा है तो ये जो आपका जो स्टेट है उसके जो डिस्ट्रिक्ट है वो यहाँ पर शो होंगे। डिस्ट्रिक्ट है आपको आपके लोकेशन पर ले आया है। तो इसमें से आपको देखना है कि जो आपका एरिया है वो कौन से डिस्ट्रिक्ट में है। जैसे कि मेरा एरिया है वो इस वाले डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ पर आप जूम करके देख सकते हैं। तो गाइज आप जो भी डिस्ट्रिक्ट का नेम डालते हैं और पिन कोड डालते हैं तो वो उस डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पे ट्रैक कर लेता है और ट्रैक करके यहाँ पर ले आता है। तो आप जैसे ही यहाँ पर आओगे तो आपने जूम करके अपनी लोकेशन को फाइंड कर लेना है। तो मेरे अकॉर्डिंग जो मेरी लोकेशन है वो यहाँ पर है और वो ऑटोमेटिक ही यहाँ पर आ चुकी है। अगर मान लीजिए आपके केस में लोकेशन ट्रैक नहीं होती है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मैप को नॉर्मल करना है। तो आपके केस में ऐसे आपको इंडिया का मैप दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको अपने स्टेट को ट्रैक करना है। तो यहाँ पर आप जैसे ही जूमिंग करेंगे मैप को तो आप यहाँ पर अपनी लोकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर चंडीगढ़ को टारगेट कर रही हूँ, तो चंडीगढ़ में जितने भी एरियाज़ हैं आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। और आपकी जो भी लोकेशन है उसको टारगेट करते रहना है। ये मैं आपको वैसे नॉर्मल तरीका बता रही हूँ, वैसे तो आपका ये ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा। तो जो मेरा एरिया है वो यहाँ पर शो हो रहा है। तो फाइनली हम अपनी लोकेशन पर आ गए हैं। तो जैसे ही आपको अपनी लोकेशन फाइंड आउट हो जाती है तो यहाँ पर आपको एक सिंगल क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो आपको यहाँ पर रेड सिग्नल दिखाई दे रहा है तो यहाँ पर आप उस पर क्लिक कर दोगे और यहाँ पर आप ऊपर देखेंगे कि जो आपका latitude and longitude है वो फाइंड आउट हो चुका है और वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिल हो चुका है। और मान लीजिए कि जैसे कि आपको लगता है कि आपने गलत लोकेशन पर पिन कर दिया है और आपकी लोकेशन यहाँ पर थी, तो यहाँ पर आपने एक सिंगल क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पर ओके कर देना है। यहाँ पर आप देखेंगे कि बहुत ईजिली ही आपका latitude and longitude find out हो चुका है। तो गाइज ये एक छोटा सा प्रोसेस था कि आप अपने latitude and longitude को कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।